अबसकार एक बार फिरिसे स्वागताब सभी का अब देख रहें हेडलांच न्यूबर रतीस वक्त की बड़ी कवरारी देश की सरोच दलत ने हिंदु विवा को लेकर बड़ा फैसला देकर नयकेवल हिंदु विवा के संस्कारों और पारंपरी के रिवाजों को बुस्ट किय है बलके उन्हें कानोनी द्रश्टी शे आविशक स्विकार किया है आज जबकि हिंदु विवा की पवित्रता और प्रंपरा तथा कतित आधुनिक जीवनों और प्रभाव के करण धुंदली होती जारी है शाच संस्कृति की आंदी में हिंदु विवा की पवित्रता समाज के समय में के साथ घटी है और इसमें सुधार और सुधरता की जरुरत है जो लोग विवा को मात्र एक पंजीगर्ण मानते हैं उन्हें चेत जाना चाहिए उन्हें साथ फेरों का अर्थ समझना होगा बिना साथ फेरों हिंदु ती रिवाजों और विवाहिक आयोजनों के कौ हिंदु विवा से जुड़ाय फैसला सुनाते हुए सुप्रिम कोट ने कहा कि शादी, गाने, डांस, सराप पिने और खाने का आयोजन या अनुचित दवार डालकर दहेज और गिफ्ट की मांग करने का मोका नहीं है विवा कमर्शियल ट्रांजेक्शन नहीं है ये गंबिर इकाई और मजबूत सांस्कृतिक और पारिवारिक आयाम है दरसल सुप्रिम कोट ने साप किया है कि बिना साथफिरों के हिंदु विवा को माननेता नहीं मिल सकती है और अर्थात शादी के लिए हिंदु विवा दिनियम में जो नियम और प्रावदान बनाएगी है उनका पालन करना होगा इस तरह को ओटने अपने फैसले में हिंदु विवा दिनियम में 1925 के तहद हिंदु विवा की कानूनी आविश्रिक्ता और पवित्रता को इसप्रष्ट किया है अधिनियम के अनुसार एक हिंदु विवा किसी भी पक्स के पारम परिक संसकारों और समारों किया जाएगा समारों में सब्त पदी यानि दूला और दूलन द्वारा पवित्र अगनी के चारों और सियुक त्रूप से साथ कदम उठाना सामिल है और जब वे सात्मा चरण के साथ लेते हैं तो विवा पूर्ण और बाद्दिकरी उजाता है कुल मिलाकर हिंदु विवा एक संस्कार है और विवा कोई व्यावसाइक लेंदेन नहीं है कोट ने जोर दिया है कि हिंदु विवा की वेदेता के लिए सब्त पदी यानि पवित्र अगनी के चारों और साथ फेरे जैसे उचित संसकार और उससे जुड़े समारों जरूरी है विवा की विवाद की इस सक नहीं है कि विवा संसकार का मूल महत्व पहले की तुलना में कम हुआ है अब विवा बहुतों के लिए एक दिखावा मजबूरी और समझवता भर रह गया है नयमूर्ती बी नागरत्ना ने अपने प्रसांगिक और उप्योगी फैसले में बिल्कुल सही का है कि हिंदु विवा एक संसकार है जिसे भारतिय समाज में एक महान मुल्य की संस्ता के रूप में दरजा दिया जाना चीए पारंपरिक संसकारों साथ फेरों जसी रीतियों के बिना हुए विवा को हिंदु विवा दिनियम की दारा साथ के नुसार हिंदु विवा नहीं माना जाएगा इस वज़े से कौट ने युवा पुरसोर महीलाओं से आगरह किया है कि वो विवा की संस्ता में प्रवेश करने से पहले इसके बारे में गेराई से सोचे और भारती समाज में उक्त संस्ता कितनी पवित्र है इसके बारे में विचार करे। प्रसन है कि हिंदु विवा को लेकर कोट को जागरुक होने और हिंदु संस्कारों को मजबूती देने की जरत क्यों पड़ी हिंदु विवा से जुड़े संस्कारों और पारमपरीक रिती रिवाजों को लेकर अनेक मामले कोट की चोकट पराते रहे हैं हर बार कोट सजकता द दूरदर्शिता और विवेक से विवा संस्ता से जूड़े मामलों पर अपना नजरिया प्रस्तूत करती रही है। फिजूल के तमासे दिखावे से बस्तेवे विवा के मूल अर्थ को समझना चीए।